प्रधान मंत्री नरेंद्र मूदी आज ग्लोबल मिलिट्स का उधगाटन करेंगे इस मौके पर वे कॉन्फरेंस को संबोधित करेंगे इस कारेकरम में सौ से ज़्यादा देशों के प्रतिनिदी भाग ले रहे हैं कॉन्फरेंस उनिस मार्च को खत्म होगा ग्लोबल मिलिट्स कांफरेंस के मद्य नजर यह साल भारत के लिए बहुत ही एहम माना जा रहा है क्योंकि भारत दो हजार तेस में जी ट्वैंटी की मेजवानी कर रहा है सरकार ने मिलिट्स को जी ट्वैंटी बैठोकों का भी एक हिस्सा बनाया है मिलिट्स को मोटा आनाज भी कहा जाता है इसमें मुखे रूप से जुआर बाजरा, रागी जैसे आनाज आते हैं किंद्र सरकार के आहावन पर ही उनाइटेड नेशन 2013 को इंटरनेशनल मिलिट्स एयर के रूप में मना रहा है बारत सरकार किसानों को खेती के लिए प्रोसाहित कर उन्हें आर्थिक रूप से शशक्त बनाने का प्रयास कर रही है साथ ही आम लोगों को मिलिट्स के प्रती जागरो करने की दिश्या में तेजी से काम कर रही है